ओम सर्व सिद्धि प्रदाय नमः। ओम श्री गणेशाय नमः। आप सभी का मेरे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत है। गणपति भगवान आप और आपके परिवार की सदा रक्षा करें। हिंदू पंचांग के अनुसार माघ महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को सकट चौथ का व्रत रखा जाता है। इस व्रत को माघी चौथ, संकष्टी चतुर्थी, वक्रतुंडी चतुर्थी और तिल चौथ के नाम से भी मनाया जाता है। इस व्रत में महिलाएं जो होती हैं वो अपनी संतान की लंबी उम्र और उनके सुखी जीवन की कामना से व्रत रखती हैं। संकटहर्ता गणपति भगवान को प्रथम पूजनीय देव माना जाता है। कहते हैं सकट चौथ के दिन गणेश भगवान की पूजा करने से और व्रत रखने से गणपति भगवान अपने भक्तों के सारे कष्ट, सारे दुख दूर कर देते हैं और साथ ही संतान को लंबी आयु और खुशहाल जीवन का आशीर्वाद भी देते हैं। सकट चौथ के दिन तिल का विशेष महत्व होता है। इस दिन तिल का दान भी किया जाता है। नहाने के पानी में तिल मिलाकर स्नान किए जाते हैं और सबसे जरूरी बात कि इस दिन गणपति बप्पा को तिल और गुड़ से बने लड्डुओं का भोग भी लगाया जाता है। साथ ही मौसमी फलों और मौसमी सब्जियों का भी भोग भगवान गणेश को अर्पित किया जाता है। इस दिन गणपति भगवान की विधि विधान से पूजा की जाती है। उन्हें दूर्वा, मोदक और साथ ही तिल के बने लड्डुओं का भोग लगाकर आरती करके व्रत की कथा सुनी जाती है। साथ ही आज के दिन चौथ माता की पूजा करके उनकी भी कथा सुनी जाती है। कहते हैं चौथ माता बच्चों की रक्षा करती हैं और उन्हें लंबी उम्र का आशीर्वाद देती हैं। भगवान गणेश को समर्पित ये व्रत चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही पूर्ण माना जाता है। इस व्रत में महिलाएं जो हैं वो शाम को भगवान गणेश की विधि विधान से पूजा करती हैं, व्रत कथा पढ़ने और सुनने के साथ ही आरती करती हैं और फिर उसके बाद में शाम को चंद्र देवता को अर्घ देने के बाद, चंद्र देवता का पूजन करने के बाद ही व्रत खोल लिया जाता है। व्रत खोलते समय सबसे पहले तिल और गुड़ से बने लड्डू या फिर तिलकूट का प्रसाद खाकर ही व्रत खोला जाता है। सकट चौथ के दिन बच्चों को अपने हाथों से कुछ ना कुछ दान करना चाहिए। ऐसा करने से गणपति भगवान का आशीर्वाद प्राप्त होता है और उन्हें बल और बुद्धि का आशीर्वाद भी मिलता है। अगर आप किसी कारणवश सकट चौथ के दिन व्रत ना रख पाएं तो आप केवल पूजा भी कर सकते हैं और व्रत की कथा भी सुन सकते हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना है कि आज के दिन कुछ जरूरी बातों का आपको ध्यान रखना होता है, जैसे कि आज के दिन आपके घर में शुद्ध सात्विक भोजन बने और तिल का प्रयोग विशेषकर आपके घर में आज के दिन होना चाहिए। आज के दिन आप तिल और गुड़ से बने लड्डू का भोग भगवान को लगाएं और खुद भी परिवारजनों में मिलकर इस प्रसाद को बांटें और खाएं। साथ ही तिल के लड्डुओं का दान भी आज के दिन आप कर सकते हैं।
सकट चौथ के दिन कहा जाता है अगर सच्चे मन से पूजा की जाए तो गणपति भगवान अपने भक्तों की पुकार जरूर सुनते हैं, उनकी सारी बाधाएं, सारे दुख जरूर दूर करते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान आपको सकट चौथ की पूजा करते समय अवश्य रखना चाहिए, वो ये कि सकट चौथ के दिन केवल गणेश भगवान की नहीं बल्कि पूरे शिव परिवार की भी पूजा करनी चाहिए। संभव हो तो आज के दिन दूर्वा, जो कि ताजी और हरी दूर्वा होनी चाहिए, गणपति भगवान को अर्पित करें। साथ ही गणपति भगवान को पीले रंग के फल, पीले फूल और पीले ही वस्त्र जरूर अर्पित करें, या इनमें से जो भी आपके लिए संभव हो वो आप अर्पित कर सकते हैं। ध्यान ये रखना है कि गणपति भगवान को कभी भी भूले से भी तुलसी दल अर्पित नहीं किए जाते हैं। आइए जान लेते हैं साल 2022 में सकट चौथ का व्रत कब रखा जाएगा। माघ महीने के कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि है 21 जनवरी शुक्रवार के दिन और इसी दिन सकट चौथ का व्रत रखा जाएगा। जान लेते हैं चतुर्थी तिथि कब से कब तक रहेगी। तो चतुर्थी तिथि प्रारंभ हो रही है 21 जनवरी शुक्रवार को सुबह आठ बजकर तिरपन मिनट से, जिसकी समाप्ति होगी 22 जनवरी शनिवार की सुबह नौ बजकर चौदह मिनट पर। अब जान लेते हैं 21 जनवरी को सूर्योदय, सूर्यास्त और चंद्रोदय का समय क्या रहेगा, क्योंकि 21 जनवरी को शाम के समय चंद्र देवता को अर्घ देने के बाद ही व्रत खोला जाता है। अगर आप व्रत ना भी रख पाए तो शाम को चंद्र देवता की पूजा भी आपको करनी चाहिए और चंद्र देवता के दर्शन भी करने चाहिए। तो 21 जनवरी शुक्रवार को यानी कि सकट चौथ के दिन सूर्योदय का समय रहेगा सुबह सात बजकर तेरह मिनट, सूर्यास्त का समय रहेगा शाम छह बजकर दो मिनट और चंद्रोदय का समय रहेगा रात नौ बजकर ग्यारह मिनट पर। इसलिए रात में अगर आपने उपवास रखा है तो आप रात को नौ बजकर ग्यारह मिनट के बाद ही अपना व्रत खोल सकते हैं। सकट चौथ के दिन ही सौभाग्य योग भी बनने वाला है, जो समाप्त होगा शाम तीन बजकर पाँच मिनट पर। इसलिए कहा जा रहा है कि सकट चौथ के दिन बनने वाला ये अद्भुत संयोग बहुत सारे भक्तों के जीवन में ढेर सारी खुशियां लेकर आएगा। बस अगर आप इस दिन विधि विधान से श्रद्धा और विश्वास के साथ गणपति भगवान की पूजा कर लें और आपके जो भी दुख हैं, जो भी बाधाएं हैं, जो भी संकट आपके जीवन में हैं, उन्हें दूर करने के लिए अगर गणपति भगवान से आप प्रार्थना कर लें तो वो आपकी पुकार अवश्य सुनेंगे, आपके जीवन से हर दुख का अंधेरा जरूर दूर करेंगे। आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा। और अगर आप सुनना चाहते हैं सकट चौथ की व्रत कथा और जानना चाहते हैं संपूर्ण पूजा विधि के बारे में, तो मेरे चैनल पर आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर सकते हैं।